तो है गाइस, मैं हूं sksama और आज हम सॉल्व करेंगे Codeforces Harbour Space Scholarship Contest 2021-22 का क्वेश्चन D Backspace. तो ये क्वेश्चन जो है आप आके यहाँ से पढ़िएगा ज़रूर, ठीक है, खुद से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन में क्या दिया है आइए वो जानते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। तो देखो क्वेश्चन में हमें दो स्ट्रिंग इनपुट में दिए हुए हैं, एक एस एक टी। हमें क्या करना है, हमें ये स्ट्रिंग एस के मदद से, ठीक है, इस पर कुछ ऑपरेशंस लगा के हमें टी बनाना है। अगर हम टी बना सकते हैं तो हम आउटपुट देंगे येस, अगर नहीं बना सकते हैं तो हम आउटपुट देंगे नो, ठीक है, यही चीज़ करना है। तो भैया अब ये एस पे ऑपरेशंस क्या है आइए वो जानते हैं। तो देखो यार हम क्या करेंगे, हम एक final स्ट्रिंग बनाएंगे, इसको हम एफ मान लेते हैं, ये हमारा final स्ट्रिंग हो गया, ठीक है। हम कैसे बनाएंगे, हमारा जो स्ट्रिंग एस है इसका जो लेंथ है उसके बराबर हम ऑपरेशन करेंगे। मान लो इसका लेंथ 10 है तो हम टोटल 10 ऑपरेशन करेंगे। ऑपरेशन में होगा क्या, मान लो अगर हम ऑपरेशन नंबर 5 कर रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं, जो इस स्ट्रिंग में इंडेक्स 5 पे 1 से लेकर 10 तक वाले इंडेक्स में, जो इस स्ट्रिंग में इंडेक्स 5 पे मान लो ये है, या तो हम इसको अपना final स्ट्रिंग में ऐड कर सकते हैं। मान लो हमारा इतना स्ट्रिंग पहले से बना हुआ है, हम इस कैरेक्टर को या तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं लास्ट में, या फिर हम क्या कर सकते हैं, हम बैक स्पेस प्रेस कर सकते हैं। बैक स्पेस प्रेस करने से क्या होगा, ये जो हमारा स्ट्रिंग पहले से बना हुआ है उसका जो आखिरी कैरेक्टर है वो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा डिलीट हो गया, समझ रहे हो। अगर मान लो ये स्ट्रिंग कुछ रहता ही नहीं, मान लो ये स्ट्रिंग पहले से एम्प्टी रहता, अगर अब आप बैक स्पेस प्रेस करोगे तो ये कुछ नहीं होगा, ये एम्प्टी का एम्प्टी ही रहेगा, ठीक है। तो ऐसे ही ऑपरेशन कर करके, ये जो इसका स्ट्रिंग का लेंथ 10 है तो ऐसे ही 10 ऑपरेशन कर करके हमें बताना है क्या ये जो final स्ट्रिंग है इसको हम टी के बराबर कर सकते हैं कि नहीं, टी हमें इनपुट में दिया हुआ है। तो भैया अब ये क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करें। ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक चीज़ ऑब्जर्व करना था, वो क्या है, तो हम देखो हम क्या कर रहे हैं, हम अपना final स्ट्रिंग बना रहे हैं, ठीक है। तो ये मान लो हमारा final स्ट्रिंग बन रहा है और ये मान लो हमारा स्ट्रिंग एस हो गया, ठीक है। तो ये जो final स्ट्रिंग है, ठीक है, ये जो final स्ट्रिंग हम बना रहे हैं इसका जो भी लास्ट कैरेक्टर होगा, ठीक है, इसका जो भी लास्ट कैरेक्टर होगा वो क्या होगा, वो या तो ये वाला कैरेक्टर होगा, यानी कि जो स्ट्रिंग एस का लास्ट कैरेक्टर है। देखो जब हम ये कैरेक्टर पे आएंगे, ठीक है, जब हम मान लो इस स्ट्रिंग का जो लेंथ है वो 10 है, तो जब मान लो हम 10th operation पे आएंगे तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो 10th character को रख लो, ठीक है, या तो 10th character को रख लो या फिर बैक स्पेस प्रेस कर दो। अगर आप रख रहे हो तो ये कैरेक्टर जो है यहाँ पे आ जाएगा, मान लो यहाँ पे एक्स था तो यहाँ पे एक्स आ जाएगा। अगर आपने बैक स्पेस प्रेस किया, ठीक है, अगर आपने बैक स्पेस प्रेस किया तो भैया ये कैरेक्टर तो नहीं रखा आएगा, साथ ही साथ ये कैरेक्टर का भी रखाने का चांस खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो जब आप ये कैरेक्टर पे आओगे, यानी कि जब 9th operation पे आओगे, यानी कि सेकंड लास्ट कैरेक्टर, तो आपने या तो इसको रखा होगा या तो आपने बैक स्पेस प्रेस किया होगा। अगर बैक स्पेस प्रेस किया होगा तब तो भैया ये तो पहले से नहीं था। अगर आपने मान लो रखा होगा, ठीक है, अगर आपने मान लो रखा होगा तो क्योंकि हमने यहाँ पे बैक स्पेस प्रेस कर दिया तो ये भी आपका डिलीट हो गया, ठीक है, ये भी डिलीट हो गया। तो अगर ये नहीं है लास्ट कैरेक्टर, ठीक है, अगर final स्ट्रिंग का ये लास्ट कैरेक्टर नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता है। अब थर्ड लास्ट पे आते हैं, तो थर्ड लास्ट हो सकता है अगर इसको हमने रख लिया होगा, ठीक है, जब हम यहाँ पे आएंगे यानी कि एथ ऑपरेशन में, यानी कि थर्ड लास्ट में, ठीक है, तो फिर हमारे पास दो ऑप्शन होंगे, या तो इसको रखो या तो इसको नहीं रखो, बैक स्पेस प्रेस कर दो। अगर हमने इसको रखा होगा तो क्या होगा, तो तब चांस हो सकता है कि हाँ भैया ये कैरेक्टर जो है ये हमारा लास्ट कैरेक्टर बन सकता है। क्यों? क्योंकि ये नहीं है, हमने बैक स्पेस प्रेस कर दिया तो ये भी नहीं है, ठीक है। तो मतलब चांस है ना कि ये कैरेक्टर हमारा लास्ट कैरेक्टर हो सकता है, चांस है, हाँ। तो अब या तो हमारा ये वाला कैरेक्टर लास्ट कैरेक्टर होगा, या फिर अगर हमने यहाँ पे भी बैक स्पेस प्रेस कर दिया होगा, ठीक है, अगर हमने यहाँ पे भी बैक स्पेस प्रेस कर दिया होगा तो इसके पहले जो कैरेक्टर है उसका भी चांस नहीं होगा लास्ट कैरेक्टर बनने का। अब कौन सा कैरेक्टर चांस होगा लास्ट कैरेक्टर बनने का, इसके पहले वाला कैरेक्टर, यानी कि यहाँ पे, तो यहाँ पे जो कैरेक्टर होगा इसका चांस होगा अब लास्ट कैरेक्टर बनने का। अब यहाँ पे भी बैक स्पेस प्रेस कर दिया होगा तो फिर दो छोड़ के होगा, ठीक है, मतलब ये छोड़ के फिर ये सेकंड कैरेक्टर। तो जो आपका जो final स्ट्रिंग बनेगा, ठीक है, जो आपका final स्ट्रिंग बनेगा उसका जो लास्ट कैरेक्टर होगा वो कौन सा कैरेक्टर हो सकता है, वो एस का, ठीक है, ये स्ट्रिंग एस का या तो लास्ट कैरेक्टर होगा, अगर लास्ट कैरेक्टर नहीं है तो फिर एक छोड़ के फिर यहाँ पे जो थर्ड लास्ट है, ठीक है, वो होगा। अगर ये भी नहीं है तो फिर एक छोड़ के होगा, अगर ये भी नहीं है तो फिर एक छोड़ के होगा। तो इन्हीं सब में से कोई आपका ये final स्ट्रिंग का लास्ट कैरेक्टर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ऑब्जर्व करना था। अब भैया हम ये ऑब्जर्वेशन का करें क्या, चलो हमने ऑब्जर्व कर लिया, अब करें क्या, तो देखो यार करना क्या है इसका आप समझो। तो हमें क्या करना है, हमें जो हम final स्ट्रिंग बना रहे हैं एफ, उसको किसके बराबर करना है, उसको हमें टी के बराबर करना है, ठीक है। तो ये टी हो गया, तो टी का भी कुछ लास्ट कैरेक्टर होगा, ठीक है, टी का भी कुछ लास्ट कैरेक्टर होगा। तो जो हम एफ जो स्ट्रिंग बना रहे हैं इसका जो लास्ट कैरेक्टर होगा, हमें क्या करना है, हमें दोनों को इक्वल करना है, तो दोनों का लास्ट कैरेक्टर भी इक्वल होगा। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा स्ट्रिंग एस है, ठीक है, उसमें देखेंगे क्या ये जो कैरेक्टर है, ठीक है, क्या ये जो कैरेक्टर है ये आपका ये जो टी का लास्ट कैरेक्टर के बराबर है कि नहीं। अगर बराबर है तो इसको रख लेंगे, नहीं बराबर है तो फिर हम एक छोड़ के, ठीक है, फिर हम एक छोड़ के फिर इसको चेक करें क्या ये बराबर है। अगर बराबर है तब हम इसको रखेंगे, नहीं नहीं बराबर है तो फिर एक छोड़ के चेक करेंगे। तो ऐसे हम एक एक छोड़ छोड़ के आइटरेट करते आएंगे जब तक हमें एक ऐसा कैरेक्टर ना मिल जाए एस में जो टी का लास्ट कैरेक्टर के बराबर है। अब चलो मान लो हमें मिल गया, अब मान लो हमें, देखो ये हमारा एस था।
ये मान लो ये वाला जो कैरेक्टर है, ठीक है, एक ये लास्ट कैरेक्टर है, ये एक छोड़ के, ठीक है, तो ये वाला जो कैरेक्टर है ये टी का, ठीक है, ये टी का लास्ट कैरेक्टर के इक्वल है, ठीक है, ये टी का लास्ट कैरेक्टर के इक्वल है, तो हमारा ये कैरेक्टर अब फिक्स हो गया, ठीक है, ये कैरेक्टर हमारा फिक्स हो गया। जो हमारा final स्ट्रिंग था इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने ये कैरेक्टर उठाया और इसको लास्ट में रख दिया, ठीक है, तो हमारा ये कैरेक्टर अब फिक्स हो चुका है। तो अब आपको एक चीज डाउट आ रहा होगा कि ये वाला कैरेक्टर, मान लो यहाँ पे x था, ठीक है, यहाँ भी x था, तो यहाँ पे क्या फिक्स हो गया, यहाँ पे x फिक्स हो गया, ठीक है। तो हमने ये वाला x क्यों फिक्स किया? सपोज करो कहीं यहाँ पे भी x हो सकता है, तो हम इसको सेलेक्ट क्यों नहीं किए, इस x को क्यों सेलेक्ट किए? आपको ऐसा डाउट आ सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर ये है, देखो यार, तो देखो यार, अगर हम ये x को सेलेक्ट करके अपना आंसर ला सकते हैं तो ये x को भी सेलेक्ट करके हम अपना आंसर ला सकते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हम यहाँ से लेके यहाँ तक सारा का सारा कैरेक्टर को हम डिलीट कर सकते हैं बैक स्पेस देके, ठीक है। तो क्या होगा कि ये जब सारा का सारा यहाँ का कैरेक्टर डिलीट हो जाएगा तो ये आपका x इसी पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप यहाँ का x सेलेक्ट कीजिए या फिर यहाँ का x सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। तो हम पीछे सेलेक्ट कर रहे हैं ताकि हमें आगे का बनाने में और आसानी हो, ठीक है, क्योंकि और कैरेक्टर आएंगे तो और चांस रहेगा बनाने में, तो इसीलिए हम पीछे का जो कैरेक्टर था यानी कि x था, इसको हम फिक्स कर दिए। तो भैया अब क्या होगा, देखो हमारा ये था स्ट्रिंग s, ये था हमारा t और ये था हमारा f, ठीक है। तो f का हमारा अभी तक सिर्फ लास्ट कैरेक्टर जो है फिक्स हुआ है, इसका यानी कि ये जो लास्ट कैरेक्टर था ये मैच हो गया है और हम यहाँ पे थे, ठीक है, इसमें हम यहाँ पे थे। अब हमें क्या करना है, अब हमें ये कैरेक्टर को बनाना है, ठीक है, अब हम ये कैरेक्टर को बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए हम फिर से सेम काम करेंगे, हम चेक करेंगे क्या ये कैरेक्टर, ठीक है, ये देखो ये फिक्स कर दिया था, तो चेक करें क्या ये कैरेक्टर इसके बराबर है कि नहीं। अगर बराबर नहीं है तो हम क्या करेंगे, फिर हम एक छोड़ के लेंगे। अगर इसको हम नहीं ले सकते हैं तो हम इसको भी नहीं ले सकते, इसके जो पहले कैरेक्टर था। तो अब हम चेक करेंगे इसको, अगर ये मान लो ये भी नहीं थे तो ये नहीं ले सकते हैं, तो ये भी नहीं ले सकते हैं, तो फिर एक छोड़ के इसको चेक करेंगे। अब मान लो ये और ये बराबर हो गया, तो हम क्या करेंगे, ये कैरेक्टर मान लो ये वाई है, तो ये वाई को हम यहाँ फिक्स कर देंगे, ठीक है, ये फिक्स हो गया। अब अब फिर हम इस कैरेक्टर को देखेंगे, यानी कि थर्ड लास्ट कैरेक्टर, ठीक है, तो इसको देखेंगे। अब फिर हम इसको यहाँ पे खोजेंगे, क्योंकि अब ये फिक्स हो गया है तो हम यहाँ से चेक करना चालू करेंगे। अगर देखो, अगर इसको, ठीक है, अगर इसको लेना पॉसिबल नहीं है तो फिर क्या होगा, ये, ये भी नहीं ले आएगा, इसकी एक पहले वाला ले आएगा, ठीक है। तो ऐसे ही हम कर करके पूरा हम अपना सारा का सारा जो जितना भी कैरेक्टर है, ठीक है, यहाँ पे जितना भी कैरेक्टर है सबको हम मैच करते करते ये final स्ट्रिंग को अपना पीछे से बनाएंगे, ठीक है। हम इसको आगे से नहीं, हम इसको पीछे से बनाएंगे और देखें, मतलब ऐसे करते करते हमारा आंसर मान लो आ गया, ठीक है, ऐसे करते करते मान लो हमारा आंसर आ गया, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, येस हो जाएगा।
और हम यस को प्रिंट कर देंगे। तो देखो भैया ये रहा इसका कोड। क्या किया है, सबसे पहले एस और टी इनपुट लिया है, एन हो गया आपका एस का साइज, एम हो गया आपका टी का साइज, ठीक है। ये आई है, ये एन माइनस वन के वैल्यू है, इसको असाइन कर दिया, मतलब आई में एन माइनस वन असाइन कर दिया है और जे में एम माइनस वन असाइन कर दिया है। ये आपका पॉइंटर का तरह काम करेगा, यानी कि देखो हो, होगा क्या, ये आपका एस हो गया, ठीक है, यहाँ पे आपका लास्ट में, ठीक है, ये लास्ट में आपका आई पॉइंट करेगा और ये आपका टी हो गया, इसमें क्या है, इसमें आपका लास्ट में जे पॉइंट करेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम मैच करना चालू करेंगे, मतलब पहले ये कैरेक्टर के लिए फाइंड करें मैच, तो चेक करें क्या ये है, अगर ये नहीं है तो फिर हम दो छोड़ेंगे, पीछे आएंगे, फिर देखें क्या ये कैरेक्टर है, अगर ये है, ठीक है, तो यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो फिर अब जे को हम आगे बढ़ा देंगे, तो यहाँ पे आके जे को अब आगे बढ़ा देंगे क्योंकि ये फिक्स हो गया, इससे मिल गया, ठीक है। तो वही चीज़ होगा, देखना यहाँ पे क्या किया है, j is equal to m minus one, I is equal to n minus one, तो जे पॉइंटर हो गया, आई पॉइंटर हो गया, ठीक है। ये आई, ये जो लूप है, ठीक है, जो वाइल लूप है, ये तब तक चल रहा है जब तक i is greater than equal to zero, यानी कि आई का जो वैल्यू है वो जीरो से ग्रेटर है, कहीं ये स्ट्रिंग के बाहर ही ना चल जाए, ठीक है। And and S of I is not equal to T of J, यानी कि जैसे मैंने अभी यहाँ पे बताया, ये ये जो कैरेक्टर है, ठीक है, ये जो कैरेक्टर है जब तक इसके बराबर नहीं हो जाए हमारा एस ऑफ आई, आई जो है ये पीछे आइटरेट कर रहा है, तब तक ये लूप चलेगा, ठीक है। और ये लूप में हम माइनस टू माइनस टू कर रहे हैं क्योंकि मैंने बोला एक छोड़ के करना है, तो वही चीज़। तो जैसे ही ये इक्वल हो गया, ठीक है, जैसे ही ये इक्वल हो गया, ये आई हमारा नेगेटिव हो गया, तो यहाँ से ब्रेक होगा। अगर आई नेगेटिव हो गया इसका मतलब कि हम पूरा का पूरा अपना टी जो है उसको बना नहीं पाए, ठीक है, पूरा का पूरा टी बना नहीं पाए, तो f is equal to zero करके हम ब्रेक कर दिए, ठीक है। अगर मान लो ये आई नेगेटिव नहीं हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, ये इसके वजह से ब्रेक हुआ, यानी कि हमें मैचिंग कैरेक्टर मिल गया, हम कैरेक्टर को अपना लास्ट में यहाँ पे final करके यहाँ पे ये कर सकते हैं, ठीक है। ये जो टी वाला जो कैरेक्टर है इसका हमें मैचिंग मिल गया, हमारा final वाला स्ट्रिंग में ये हमारा ऐड हो गया, ये हमारा फिक्स हो गया, ठीक है। अगर फिक्स हो गया तब हम क्या करेंगे, अब हम सेकंड लास्ट कैरेक्टर को फाइंड करेंगे, फिर इसको हम फिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखो हुआ क्या, हमने क्या कर दिया, आई माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे देखो ये आई माइनस वन हो गया और ये जे वाला जो है ये अगला लूप में ये भी जे माइनस माइनस हो जाएगा, यानी कि आई भी एक पॉइंटर पीछे चल गया और जे भी एक पॉइंटर पीछे चल गया, ठीक है। तो तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है बेसिकली कि ये जो टी वाला है, ठीक है, ये जो टी वाला है, टी वाला जो हमारा स्ट्रिंग है, उसके उसको हम उसका देखो उसका हर कैरेक्टर, ठीक है, इसका हर कैरेक्टर हम पीछे से एक एक करके अपना एस से मैच करते आ रहे हैं, ठीक है, जहाँ जहाँ मिलते जा रहा है उसको फिक्स करते आ रहे हैं, तो वही चीज़ हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वही हो रहा है और जहाँ मिल रहा है तो आई माइनस वन करके फिर हम नेक्स्ट कैरेक्टर को फिक्स करने हम आगे बढ़ जा रहे हैं, ठीक है।
तो अब देखो अगर f का वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो हो गया, यानी कि i नेगेटिव हो गया, हम पूरा पूरा बना नहीं पाए, तो पूरा पूरा बना नहीं पाए तो सी आउट हम क्या कर दे रहे हैं, नो कर देंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे f का वैल्यू ज़ीरो हो गया इसलिए नो हो जाएगा। अगर f का वैल्यू ये वन का वन रह गया, यानी कि यहाँ पे कभी नेगेटिव हुआ नहीं और ये पूरा पूरा लूप ये j का ज़ीरो होने से ख़त्म हुआ है, यानी कि सारा का सारा मैच हो गया है, ठीक है, तब क्या होगा, तब आपका सी आउट यस हो जाएगा। तो यही चीज़ था। ये कोड को आप आके देखिएगा, कोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, खुद भी सोचिएगा ज़रा, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और अगर आप डी एस ए वगैरह सीखना चाहते हो तो आप gfg का ये कोर्स चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपको देखिए लाइफ टाइम एक्सेस भी है, इंटर्नशिप का मौका है और भी बहुत सारी चीज़ आप चेक कर सकते हैं। और ए टू जेड आपको सारा कंटेंट मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। इसमें देखिए टू सेवन नाइन नाइन का है, आप sksama GFG coupon use कीजिएगा, आपको एक्स्ट्रा और टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा, ठीक है। और, और भी बहुत सारे कोर्सेस है, अगर आपको यहाँ पे देखो टेस्ट सीरीज लेना हो जैसे माइक्रोसॉफ्ट का या अमेजॉन का या फिर यहाँ देखो गूगल का भी है, बहुत सारे आप आगे चेक कर सकते हो। sksama gfg आपका हर कोर्स पे एप्लीकेबल है। ये सारे ऑनलाइन कोर्स है, प्री रिकॉर्डेड Video रहते हैं और ये लाइव कोर्स भी है, इसमें भी आप आके चेक कर सकते हो, यहाँ भी बहुत सारे हैं। इसमें भी आप sksama gfg use करोगे तो आपका एक्स्ट्रा टेन परसेंट और ऑफ हो जाएगा। तो भैया आज के Video में तो इतना ही, मिलते हैं अगले Video में। ध्यान रखें, सेफ रहें, बाय बाय।
Hi, I am Sandeep Jain and in this video I'll be explaining what is Geeks Classes Live. Geeks Classes Live is an in-depth live course to strengthen your DSA skills and to help you in getting a job at a top product-based company. This course is curated and mentored by industry experts, people who have themselves cracked such interviews. In this course, we are going to teach you analysis of algorithms, arrays, searching, sorting, hashing, and all other topics which are required for your DSA interview preparation. You will be having live classes, assessment tests, practice questions, and my detailed pre-recorded videos. Duration of this course is 8 weeks. As it is a live class, please do not hesitate to ask your doubts. We will be happy to help you along the way. Also, you may attend these classes from any geographical location. So looking forward to see you people from a number of cities.